Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम एक बार फिर से बात करेंगे BharatPe की, जिसमें जो Ashneer Grover और BharatPe की मैनेजमेंट में फाइट चल रही है वो बहुत ज्यादा अगली हो चुकी है। Wednesday को BharatPe के कुछ एम्प्लॉइज ने LinkedIn पे पोस्ट किया कि भाई उनकी March की salary पे नहीं की गई है BharatPe के द्वारा। तो इसके जवाब में जो Ashneer Grover हैं और उनकी बहन Aashima Grover ने भी उस पोस्ट पे कमेंट किया और इसके बाद जो सोहेल समीर हैं BharatPe के CEO, उन्होंने फ्रस्ट्रेट होके बोला Aashima Grover को कि भाई Tere bhai ne sara paisa chura liya है, salary देने के लिए भी पैसे नहीं बचे हैं। तो इस टॉपिक को हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। इसके अलावा Ashneer Grover ने कल यानी कि 7 अप्रैल को एक ट्वीट करके BharatPe की मैनेजमेंट को क्रिटिसाइज किया था इनके Q1 के रिजल्ट के बाद में, और इन्होंने ये बोला था कि भाई अब आपको मेरे बिना कंपनी चलाने में नानी याद आएगी। अगर आप इस टॉपिक को डिटेल में समझना चाहते हैं तो मैंने कल इसके ऊपर वीडियो बनाया है, आप इसको मेरे चैनल पे देख सकते हैं। और अब अगर बात की जाए इस कहानी में लेटेस्ट अपडेट की, तो जो डिसएग्रीमेंट है BharatPe और Ashneer Grover के बीच में, ये थमने का नाम नहीं ले रहा है। दोनों ही पार्टीज के द्वारा काफी कड़वे वर्ड आपस में एक्सचेंज किए जा रहे हैं। और लेटेस्ट इसमें यह है कि Karan Sarki जो कि BharatPe के एक एम्प्लॉय हैं, इन्होंने LinkedIn पे एक पोस्ट डाला और उसमें लिखा कि भाई इनकी जो March की salary है, इसके साथ साथ कुछ और एम्प्लॉइज की भी March की salary पे नहीं की गई है। इन्होंने बोला कि भाई ये एम्प्लॉइज जब से BharatPe स्टार्ट हुआ है तब से कंपनी के साथ थे, लेकिन अब internal politics की वजह से ये भुगत रहे हैं और इनकी जो salary है वो रोकी गई है। इसके अलावा जो Sarki है, इन्होंने क्लेम किया है कि कुछ एक्सपेंसेस थे जो एम्प्लॉइज ने आउट ऑफ पॉकेट कंपनी के बिहाफ पे स्पेंड किए थे, उसको भी कंपनी ने रिम्बर्स नहीं किया है। इन्होंने कहा है कि भाई हम गरीब लोग हैं, हमें घर चलाना है, बच्चे पालने हैं। और इसके अलावा इन्होंने ये भी बोला है कि भाई जो BharatPe का स्टाफ है वो ऑफिस की पेड ट्रिप गोवा में एंजॉय कर रहा है और वहीं कुछ एम्प्लॉइज हैं जो अपनी salaries और जॉब के लिए फाइट कर रहे हैं, तो किस तरह के आप लीडर हैं। इसके अलावा Sarki ने यह भी बोला है कि जो ओल्डेस्ट एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेशन स्टाफ है कंपनी का, उनको बिना रीजन के टर्मिनेट कर दिया गया और उनकी salary भी पे नहीं की गई है। तो इसके जवाब में एक धनंजय कुमार हैं जो कि एक फॉर्मर एडमिन एम्प्लॉय हैं, इन्होंने भी पोस्ट करके बोला है कि भाई मेरी माताजी लंग डिसीज से सफर कर रही हैं और हॉस्पिटल में है, प्लीज आप हमारी salary और जो एम्प्लॉय स्टॉक ओनरशिप प्लान है, ईसॉप्स हैं, उसको हमें वापस कीजिए। तो Karan Sarki ने अपने जो LinkedIn पोस्ट था उसमें Ashneer Grover और सोहेल समीर दोनों को ही टैग किया था। तो इसके जवाब में ग्रोवर ने भी उनके ऊपर एक कमेंट किया और उन्होंने सोहेल समीर को टैग करके बोला कि भाई ये तरीका ठीक नहीं है, आपको सबसे पहले अपने एम्प्लॉइज की salary पे करनी चाहिए। तो आप ये जो इनका कमेंट है जो Karan Sarki की पोस्ट पे इन्होंने किया था वो देख सकते हैं। इसके बाद जो Ashneer Grover की सिस्टर है Aashima Grover, उन्होंने भी इस कन्वर्सेशन को ज्वाइन किया और उन्होंने BharatPe की जो करंट मैनेजमेंट है उसको शेमलेस बंच कहा। आप ये देख सकते हैं, इन्होंने बोला दैट्स द सैड पार्ट और that that's it, it's a shameless bunch. तो इसके जवाब में जो Sameer Suhail हैं उन्होंने अपनी पेशेंस को लूज किया और उन्होंने जवाब दिया कि भाई Tere bhai ne sara paisa chura liya, अब हमारे पास salary पे करने के लिए भी पैसे नहीं बचे हैं। आप ये देख सकते हैं। तो ये बहुत ही ज्यादा आई मीन ऑकवर्ड सिचुएशन हो गई थी। और उसके बाद जब ये LinkedIn कन्वर्सेशन इंटरनेट पे बहुत बार शेयर की गई तो BharatPe ने इसके जवाब में एक स्टेटमेंट जारी करी और बोला कि भाई उन्होंने अपने सभी एम्प्लॉइज को March की salary पूरे में पे कर दी है। और इन्होंने स्टेटमेंट में बोला कि ये कोई भी सोशल मीडिया कमेंट जो किया जा रहा है कि salary पे नहीं की गई है उसको ये स्ट्रांगली डिनाई करते हैं और कंपनी ने अपने सभी जो पेड स्टाफ है उनको salary पे कर दी है। इसके अलावा इन्होंने बोला कि एज पर कंपनी पॉलिसी जिन कंपनी जिन एम्प्लॉइज को निकाला गया है और वो नोटिस पीरियड सर्व कर रहे हैं उनको जो उनका अमाउंट है वो फुल एंड फाइनल सेटलमेंट की तरह से मिल जाएगा उनके लास्ट डे पे या जो भी कंपनी की पॉलिसी होगी। तो इसके हिसाब से इन्होंने बोला है कि जो भी एम्प्लॉइज कंप्लेन कर रहे हैं वो अपना नोटिस पीरियड सर्व कर रहे हैं तो उनको फुल एंड फाइनल के साथ उनकी पेमेंट मिलेगी। इसके अलावा जो भी रेगुलर एम्प्लॉइज हैं उन सभी को March की salary मिल गई है। हालांकि जो विनोद आचार्य एक बिजनेस मैनेजर है, इन्होंने सुहेल समीर को काफी ज्यादा क्रिटिसाइज किया इनके LinkedIn कमेंट पे। उन्होंने कहा कि भाई सीईओ होके आपको इस तरह से कमेंट नहीं करना चाहिए पब्लिक प्लेटफॉर्म पे, और ऐसा लगता है कि आप कोई अपना पर्सनल ग्रज है जो कि निकाल रहे हैं और सरकास्टिक हो रहे हैं। और अब अगर बात की जाए इस कहानी की शुरुआत की तो ये जनवरी में शुरू हुई थी। तब लग रहा था कि एक बहुत छोटी सी बात है क्योंकि एक ऑडियो क्लिप रिलीज की गई थी जिसमें कि जो Ashneer Grover है कोटक महिंद्रा बैंक के एम्प्लॉय के साथ काफी गुस्से में बात कर रहे थे। लेकिन उसके बाद ये मामला बढ़ता गया। Ashneer Grover और उनकी वाइफ को जनवरी में छुट्टियों पे भेजा गया। उसके बाद एक इंडिपेंडेंट ऑडिट में पता लगा कि Ashneer Grover और उसकी वाइफ एक रिक्रूटमेंट फ्रॉड और कुछ वेंडर को फिक्टिशियस पेमेंट्स के मामले में इन्वॉल्व हैं। और उसके बाद फाइनली पहले Ashneer Grover की वाइफ को कंपनी से निकाला गया, उसके बाद Ashneer Grover ने फर्स्ट March को रिजाइन किया। तो ये मामला काफी बढ़ चुका है और अभी भी जो मैनेजमेंट है और Ashneer Grover उनमें काफी ज्यादा कड़वे वर्ड एक्सचेंज किए जा रहे हैं। हालांकि मैं उम्मीद करूंगा कि इस बीच में कोई भी internal politics की वजह से एम्प्लॉइज को नुकसान ना हो, उनके अगर कोई भी जो फेयर उनके पैसे हैं, ड्यूज हैं, उनको टाइम पे मिलें। Thanks so much for watching the video and God bless you all.